नमस्कार, मैं राजकिशोर्बिस्ट, डिस्केट मैथमेटिक्स की इस लेक्चर स्रीज में आज हम फॉंक्शन्स सीखेंगे आए देखते हैं इस लेक्चर में हम क्या कै सीखेंगे सरवर्थम फॉंक्शन किसे कहते हैं, कथा इसे कैसे डिफाइन किया जाता है, यह सीखेंगे विभिन प्रकार के फॉंक्शन्स सीखेंगे हम फॉंक्शन्स का कमपोजिशन निकालना सीखेंगे अंत में computer science में प्रियोग होने वाले कुछ महत्वपूर्ण functions सेखेंगे आईए function को समझने से पहले एक उधारन देखते हैं माना कि A चार चात्रों का एक set है equal to Suresh, Mahish, Hari, Namita और B 0 से लेकर 100 तक integers का set है माना कि R A से B में एक दिखाया गया relation है R की सहायता से क्या हम गणित में प्रतिक चात्र के अंक प्राप्त कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि Namita के marks नहीं दिये हुए हैं तथा Suresh के दो अलगलग marks दिये हुए हैं प्रतिक चात्र के अंक निकालने के लिए हमें कुछ अत्रिक्त प्रतिबंदों की आवश्रिक्ता है प्रतिक चात्र set A के प्रतिक element को set B के ठीक element marks जाना चाहिए कोई भी चात्र set A के element बिना marks है अर्था set B के element के नहीं छूटना चाहिए है यदि हम किसी relation में इन प्रतिबंदों को लागू करते हैं तो हमें एक function मिलता है इस प्रकार function इन अत्रिक्त प्रतिबंदों के साथ एक relation है definition of a function x से y तक का function f एक ऐसा नियम है जो x के प्रतिक मान के लिए y का एक विशिष्ट मान देता है set x को domain कहा जाता है था set y को function f का co domain कहा जाता है y का subset जिसमें हर element x के किसीने किसी element की mapping हो f की range कहा जाता है उदारन के लिए यदि x equal to 1,2,3 और y equal to 1,2,3,4,5 और f x से y में एक mapping है जिसको f x equal to x plus 1 के रूप में परिभाशित किया गया हो तो x domain है y को domain तथा set 2,3,4 f की range है यहाँ पर कुछ functions के domain तथा range दिये हुए है types of functions 1,1 function किसी function को 1,1 कहा जाता है अगर domain के अलग-लग elements की अलग-लग images है mathematical form में function 1,1 होता है यदि f x 1 equal to f x 2 को हम लें और इसके परगाम से रूप हमें x1 equal to x2 मिलें या x1 is not equal to x2 या x1 is not equal to x2 या x1 is not equal to x2 जो इंटेजर से हैं तथा f x1 equal to f x2 इसको solve करने पर हमें x1 equal to x2 मिलता है जो यह साबित करता है कि f 1,1 to 1 function है manual function कोई function f x से y में manual कहलाता है यदि x में 2 या 2 से अधिक elements की एक ही image हो mathematical form में एक function f जो की x से y में हो manual कहलाता है यदि x में ऐसे कोई 2 असमान elements x1 तथा x2 हो जिनके लिए f x1 equal to f x2 होता हो उदाहरन के लिए यदि f z से z में एक function हो जिसे f x equal to 2 x square प्लस 5 के रूप में परिभाशित किया गया हो हमें चेक करना है कि f एक 1 to 1 function है अथवा नहीं माना कि x1 तथा x2 दो integer से हैं तथा f x1 equal to f x2 इसको solve करने पर हम x1 equal to plus minus x2 पाते हैं हमारे पास x1 के लिए दो मान हैं जो यह साबित करता है कि f एक manual function है on to function कोई function f from x to y on to कहलाता है यदि range of f equal to y हो या दूसरे शब्दों में y के प्रतिक element तो कि small y से जो यहाँ पर हमने दिनोट किया है हर एक element के लिए x में भी एक element small x से जो दिनोट किया गया होना चाहिए जिसके लिए fx equal to y होता हो on to function को surjection भी कहा जाता है उदाहरन के लिए fz से z में एक function है जिसे fx equal to x plus 5 के रूप में परिभाशित किया गया है हमें दिखाना है कि f1 on to function है यह साबित करने के लिए कि function on to है हमें यह दिखाना होगा कि co domain में परते एक element k के लिए domain में एक element x उपस्तित है जिसके लिए fx equal to k यदि हम fx equal to k को fx equal to x plus 5 में रखते हैं तो हमें x equal to k minus 5 मिलता है जो integer है इस प्रकार co domain में परते एक integer k के लिए domain में एक integer k minus 5 उपस्तित है जिसके लिए f of k minus 5 equal to k minus 5 plus 5 equal to k होता है इसलिए f की range fk co domain के बराबर है और यह function on to है दूसरा वो धारंग ले दिलें fz से z में एक function है जिसे fx equal to twice x के रूप में परिवाशित किया गया है हमें check करना है कि f एक on to function है अथवा नहीं है माना कि fx equal to k co domain z का एक element है यदि हम fx equal to k को fx equal to twice x में रखते हैं तो हमें x equal to k by 2 मिलता है यदि k एक विश्ण संक्या होगी तो k by 2 एक integer नहीं होगा इस प्रकार co domain में विश्ण संक्या domain में किसी भी element से mapping नहीं कर रही है अथा function on to नहीं है identity function किसी function i जो x से x में define किया गया हो identity function कहलाता है यदि प्रतेक x के element की mapping swam में ही हो constant function किसी function f जो x से y में हो को constant function कहा जाता है यदि प्रतेक x के element की mapping y की किसी element c में हो दूसरे शब्दों में एक function को constant function कहा जाता है अगर उसकी range singleton set हो invertible function किसी function f जो x से y में हो को invertible कहा जाता है यदि इसका inverse relation f inverse y से x तक का एक function हो अर्थात y के प्रतिक element के लिए f inverse x का एक अदुती मान प्रदान करता हो function invertible होगा यदि यहाँ दोनों 1,1 तथा on to हो किसी भी function के inverse को निकालने के लिए पहले हम दिखाते हैं कि function 1,1 on to है और फिर हम y के संदर्व में x लिखते हैं हमें इस प्रकार function का inverse मिलता है यहाँ पर उधारणा में function fx equal to e raised to power 4x plus 5 का inverse 1 by 4 log x minus 5 है composition of functions यदि f x से y में और g y से z में दो function हैं तब f और g का composition जिसे g composition f in short इसे हम g of पी कह सकते हैं g of के रूप में जो लिखा जाता है यहाँ x से z तक का एक function है g composition fx equal to g fx के रूप में हम इसे परिभाश्यत करेंगे उधारणा के लिए f r से r में एक function है जिसको fx equal to twice x minus 1 और g r से r में एक function है जिसको gx equal to x by 3 के रूप में हमने आपर परिभाश्यत किया है हमें f composition g तेथा g composition f of x निकालना है यहाँ दोनों functions r से r तक दिये गए है इस प्रकार हम f o g और g o f को परिभाश्यत कर सकते हैं f o g of x f of g x equal to f x by 3 equal to twice x by 3 minus 1 होगा तथा g o f x g of f x equal to g of twice x minus 1 equal to twice x minus 1 by 3 समानी रूप से यह आप देखें तो f composition gx ता g composition fx आपस में बराबर नहीं होते हैं हम यहाँ देखेंगे कि कौनसी ऐसी condition है कि दो function का composition exist करता है अथवा नहीं दो functions का composition exist करना आवश्यक नहीं है f composition g के exist करने के लिए यह आवश्यक है कि g की range f के domain का एक subset हो यदि fx equal to minus x square हो तो gx equal to log x हो तो f composition g exist करता है और इसकी value आप यहाँ देखेंगे कि minus of log x के whole square के बराबर है g composition f exist नहीं करता है क्योंकि fx का मान एक negative होगा जबकि log positive numbers के लिए define होता है अब हम computer science में कुछ उप्योगी functions पर चर्चा करेंगे floor function floor function real number से integers के set में एक mapping है जो किसी real number x को उस अधिकतम integer में बदलती है जो की x से अधिक ना हो उधारण के लिए floor function 2.4 कमान 2 minus 3.6 कमान minus 4 ता 5 कमान 5 होगा ceiling function ceiling function real number से integers के set में एक mapping है जो किसी real number x को उस नियुनतम integer में बदलती है जो की x से अधिक हो उधारण के लिए ceiling function 2.4 कमान 3 minus 3.6 कमान minus 3 ता 5 कमान 5 होगा remainder function माना की x एक integer है और m एक positive integer है remainder function को k mod m equal to r से परिवाशित करते हैं जहां r k को m से विवाशित करने पर बचा हुआ शेश है इसे को integer p के लिए k equal to pm plus r के रूप में भी लिखा जा सकता है उधारण के लिए 25 mod 4 equal to 1 तथा 17 mod 3 equal to 2 recursively defined function किसी function को recursively defined function कहा जाता है यदि वह स्वैम के रूप में परिवाशित किया गया हो उधारण के लिए हम जानते हैं कि factorial n equal to n n minus 1 up to 3 into 2 into 1 इसे हम इस तरह के भी लिख सकते हैं कि n into n minus 1 factorial हम वालूम है कि factorial 0 equal to 1 इस function को हम इस प्रकार से भी परिवाशित कर सकते हैं इस लेक्चर में हमने function को define करना सीखा विवन प्रकार के functions सीखे functions का composition निकालना सीखा और अंत में computer science में प्रियोग होने वाले functions के बारे में सीखा अगली lecture में हम counting techniques के बारे में सीखेंगे धन्यवाद इस रही फिस लेगर में सीखा उन्यवाद कर नहीं सीखेंगे